छंसे तूटे शीशे जो छेराना के मन मर जाए आसुमों को बहने से रोको ना के मन मर जाए काहन मर जाए मिसे सम्या ने रिजाइ देती है कुछ होच है आफिस का आपके नहीं तेखें कुरेश सब आप जाए लेकिन सब मैं सेर गफार को जा के क्या कहूंग अरे यह क्या कर रहे आप इतना जादा जैम अपने लगा लिए तो उस पर क्या शाही टुकड़ बना के खाने कह रादा है वो तरहसल ओफिस में किसी ने रिजाइन दे लिए किसने कुछ इतना एहम होगे आपकी जिंदगी में कि उसके इस्तेफ़ की वज़े से आपकी यहालत होगे मिस्स खान ने जरा जूर से बोलिए हमें इस संज में नहीं आया किसने मिस्स समिया औरंग्जेब खान ने तो क्या होगे अली तुराब रिष्टे के साथ-साथ आप इसका पिष्टिहार दे दिजी अखबार में एक घंटे में सैक्ड़ों उमीदवार आके खड़े हो जाएंगे आपके सामने दफा करें मिस्स खान को जाती है तो जाए और कोई जरूरत नहीं रोकने की जुए यही करने जा रहा हूं आज अली तुराब आज शाम को लड़की देखने के लिए जाना है छे बज़े ने तस्वीर में तो चंदे आफ़ताब चंदे महताब लग रही है तो बस आप सही वक पे आ जाईएगा जे कुलनार कुलनार सना जो डिजाइन्स मैंने पसंद करके आगे भेजें उन्हें फाइनलाइज कौन करेगा मिस समिया और कौन ओ पर वो तो आई नहीं यार ऐसा कैसे चलेगा दस कंटेनर्स का ओर्डर पैंडिंग में पड़ा है और मिस समिया ने रिजाइन कर दिया यहां बॉस एकसेप नहीं कर रहें इसे और क्लाइन वहां शोर मचा रहें यार इश्क पर जोर नहीं यह आशिक है गालिप के लगाए न लगे और बुझाए न बुझे इसको तो बुझाईए तुम दोनों का हो गए है दिमाग खराब और मैं जानता हूँ सारा हिसाब इश्क में डूबे हैं अली तुरा सना शेट लगा लो तयार हो जाईए मैं कमालुल दिन वल जमालु दिन अगर आज यह साबित ना कर पाया कि सर और मैं समिया के दर्मियान इश्क का रोग है तो मैं आज शाम छे बजे तक इस्तिफा दे जाऊँगा सोच नुब कुछ जादा ही बुल गए छोटा मूब बड़ी बात मैं कमालु दिन वल जमालु दिन अगर आज यह साबित ना कर पाया कि सर और मिस समिया के दर्मियान इश्क का रोग है तो मैं आज शाम छे बजे तक इस्तिफा दे जाऊँगा रिकॉर्ड भी कर लिया लगी शार किसने बेज आए वो मेरा पुराने वाला बुके कहा है जो मैं से समिया लेकर आई थी सर वो बुके सूखरा था उसके फूर जड़ लेते बलके सड़ लेते सर आफिस में बदबू पहल जाती के मन मर जाए काहन मर जाए के मन मर जाए काहन मर जाए के अरे भैया हरे भैया कर दो बां नाश्ता कर्या तब आ आके जमीन पर क्यो बैड गहाई यहा क्यों नाश्ता कर रही हो योगा बानो योगा होगा क्या हो अलब वो ही योगा जओ मंजूर कुदा Person अठो जा कर दोने बैट के मैं मैŞ पर नाश्ता करो यह नहीं, बानो योगा. यू कालीन पर आलटी-पालटी मानने से योगा का योगा और नास्ते का नास्ता. वह उन है? हाँ, बराबर वालों के पहना ही होगी ना. यह पागल तो नहीं हो गया पहली, यह हांट बजा रहा था, अब हमारे घर की घंटी बजा रहा है मुझे लगता है बजिया का घर भूल गया होगा वो इसलिए हांट दे रहा है कि तुम लोग आज से वैन में कॉलेच जाओगी यहाँ यह लुए मैं बादी आख सेल और दाल नुए जफर को चुटी भी दे दूगी मेरी अगली जाब होने तक है अब्ता है, अब्ता है यह प्लीज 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 फ्लीज यह जाना करें प्लीज ता कमांसे कमांसे हिटलेर अभी आया तो नहीं ना? अभी आया नहीं. यह तुमनों क्या करें? तुम अपर काम करो ना? तुमने एमेल कर दी? कर दंद हुआक करेंछें कि कि एमेले सरते सानी करें यह तुमने एमेल vetो कि तुमने एमेले करें यह थे बांपान सानी करेंग Anda cái Самने मिस नाजिश, बंफिट कर दिया, घडिया मिला ले, पांच मिनिट बात का टाइम लगाया है, या तो बंफटेगा, या फुस लगी शर्त, देखिये, अगर उन्होंने नए बुके बदलने का नोटिस नहीं लिया, तो इसका मतलब, इसका मतलब, ओफो, इसका मतलब ये, कि इनका में समया से कोई चेकर नहीं है, और अगर नए फूल को देख के वो चिलाए, तो पर मैं सना दो अधार पे डीले कर दीजिएगा, आप शर्त आजाएगे, तुम दोरोद देख ले, वो इन फूलों का नोटिस भी नहीं करेंगे, अगर अगर नए फूलों का नोटिस अगर नहीं रहें दो, मेले कॉफी लेख लेकर दो, वो आएगी, वो नहीं आएगी, वो आएगी, वो नहीं आएगी, कमाल, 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 इन्हें काड़ी में रख दो, कमाल, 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 अगर तुम्हें यहां मुलाजित करनी, तो खुशकवार दिल और भशाष चेहरे के साथ करनी होगी, वरना, तुम्हें मुलाजुमत से परखास कर दिया जाएगा, समझें? जी जी बाजी बेगम, आपको बड़े साब की खुशी बहुत मुभारक हो, मैं दुआ करूँगा, कि उनका रिष्टाज तेह हो जाएगा, आमीर! क्या है? किसने भेजा है? वो मेरा पुराने वाला बुके कहा है, जो मैंसे समया लेकर आई ती? सर, वो बुके सूख रहा था, उसके फूल जड़ लेते, बलके सड़ लेते सर, ओफिस में बदबू पहल जाती, तो अच्छा नहीं लगता ना? इसलिए मिस नाजिश न नए पूल मंगवा के लगवा दिये, खुबसूरत है ना सर? ये? ये खुबसूरत है, इनकी बदबू से मेरा दमाग फटा जा रहा है, मुझे अपने फूल वापस चाहिए, वरना कल तुम सब लोग फारग हो जाओगे, शकल मन दिखाना अपनी! अपने कीशचोरत-।। अएड निढ़े है। तुम लोग ! चाहँ बात है मेरे स्थाफ़। ये भेडिये वेरी एफेशन। में समीह, आए ना आए प्लीज प्लीज। आप बधिए ना प्लीज प्लीज बधिए आए ना प्लीज बधिए । अगी रेटी? मैं इतनी जोड से बादी रहा बानो! बानो मेरे खाना लगाए मैं जल्दी शावर लेकर रानी हूँ पराथे की खुश्भू बानो! चलो भाई अच्छा खुदी बगा के खुदी खाएंगे करम-करम अचार पराथा यह पराथ बानो? बानो? क्या यह यह यह? पराथे सुखर साथ क्यातरता Komona क्या शुख शूण पराथे गरम पराथे यह आपने तो दिल की बात पढ़ ली न? जुखर आप पाद पली न? बहुत थके, बहुत थके। मौहा, बहुत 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 थे! अधिरेक्षान से ने कॉली ने ना कोर्णी बढ़ाई नी होती! आच्छे यह बता है, अम्मो का शो रही तक! यह नी वो तो जली गहीं दफटर. अम्मो? अम्मो आफिस गही है? वाँ भाई जबतास अच्छे यह बता है अब क्या पेंट के गई है अच्छे अपने पेंट के गई है मेकप शेक अब लगाया था लिप्स्टिक डार थी हालकी अदे कश्माला भी भी हमने ध्यान नी दिया असल में वो सम्दोनों भैनों को बगए रेशी की गाड़ी में जा अच्छे इसल एंदे एंड जा थी पेंड लिए दो थे भी आर वो समय वर वेंदे ब देंगी अग्यानी अग्यान कर दूच्माला ह एंदो रोशाणने अबने विए खाल्ड़ी में है इसलिए वीड़ीकि आसे में पिल्यां किल दूचे अद्ने और अदे सक्ट्क्टमाला रिलाक्स अलीत और अब रिलाक्स, कही शांस लो, कही शांस? वो चेक देने आई है लेकिन गुसा मत करो किसी तरह अनर्मी से, प्यार से उसे रोक लो, प्यार से इस तरह बो रुक जाएगी, मखरूर हुरत इस ओफिस में वो बैठी है तो, कैसे रंग से बिखर गई, हर तरफ से बहुर चलो कही चलीना जाए बहुर चलो मुझे खुशी हा कि आपने बहुत प्रफू अकल-मंदाना फैसला किया है I mean कि जूटी वापिस रिज्यूम करने का आफ तो पर तो ओरतें जस्बाती फैसले करती हैं और फिर पश्टाती रहती है सर ये पंद्रा लाग रुप है पाकी की पेमिंट में आपको मैं कहा ना कि आप में से समया मैं बहुती मुक्तलिफ और अकल-मंद खातुने हैं बहुती होश-मंद भी ये रिजाइन करना रोना धोना जजबाती फैसले करना ये तो खरेलो और कमजोर औरतों का काम है मैं राइए? जी और मैं तो आपको बोल्ड, बहादर और और खाइटर औरतों में शुमार करता हूँ वैसे भी तीन महीने तो यह चुटकी बजाने में गुजर जाएंगे दोंच यू थिंक स्पॉ वो क्या कहते हैं कि आप बेवा हैं तो दो ये तीन बचियां हैं और पर आके चलकर उनकी हाइड एडुकेशन, उनकी शादियां, जहेज, यू आप आप तो बहुत अच्छे एड्वाइजर हैं दोर्स भी कह सकती हैं आप मुझे ठीक है सर्थ, थैंक यू सर्थ, मैं आज से अपनी जोब इस्यूम कर रहे हैं मिसे समया, क्या आप अप इस पर बिलीव करती हैं किस पर सर्थ? शी लब्स मी, शी लब्स मी नॉट्र बिलकुल नहीं, बहुत ही स्टूगर और टीनेजर रवाली हरकते हैं ये मैं भी इन नहीं करता हूँ लेकिन मैं इस पर भी बिलीव करता हूँ और महब पर भी अले तुर अब आ गए? वैसे भी पांच बजगे हैं जी बाजी, वो तो कब के आगे? बता है आज बहुत खुशे हैं मुझे पूरे हसार उपे दिये हैं चेश्में बद्दूर आज सुबह तो ऐसे लगदा था जैसे उन्हें बुखार सा चड़के हो शुकर है के वो ठीक है वैसे भी आज जब उम्रीन को देखेंगे तो और भी ज़्यादा कुश जाएंगे बाजी वो तो है लेकिन बाजी घर में जब दुलन आजाएगी तो विरान घर में बहार आजाएगी पाजी मेरा कहने का मतलब था कि जब छूटे साथ थे तो बहुत रोनक होती थी ना घर में पाजी मैं ड्राइवर को बोल दूँ भाड़ी तेयार कर दे अब दफाब यो जी पाजी कि दोस्ट भी कह सकती हैं आप मुझे कर दोस्त भी कह सकती हैं आप मुझे वैसे, क्या उमर होगी आपके भाई की? मर्दों की उमर नहीं, उनका बैंक बैलन्स देखा जाता है. समझीया? मर जाए, क्या जाए, क्या जाए। तिल थालकने का सबब यादाया, वो तेरी आद थी, आप यादाया दिर लेक दिन था सरव यादाया क्योंद पारण हाद लेकर भार छल्व करो किया बात है अली दुराब, आज आप बहुत खुछ नजर आ रहे हैं? खेरियत तो है ना? बाह जी खेर तो नहीं, बहुत ही खेर हैं बैदर वे अज हम किसे देखने जा रहे है? इक लिख किये उपकर नाम है अम्रीन पाजी अम्रीन हो परवीन हो या यास्मीन हो क्या फर्क परता है हम लोग उनके घर जाएंगे और वो अपने आपको बेस तरीके से पोट्रे करेंगे डेही ना वो क्या नाम था उसका जरी है अम्रीन जी जी वो आएंगी अपनी साधा सी शेकल पर मेक अप करेंगे और क्लेम करेंगी कि जो बेकरी आइटम्स है वो अनने अपने घर तर तयार किये अपने हाथों से और फिर आप कहेंगी कि चलें अली तुराब उठी हे चलते हैं और मैं कामड़ा चली वाजी कह तो आप ठीक रहें अली तुराब हमेशे हैसे होता है अनकी किचन में जाके देखें तो बड़ी बड़ी बेकरी के बड़े-बड़े बैक्स पड़े होते हैं वह पर और नर्की के माह मेंशे ही कहती है के यह कबाब हिनाने बनाए हैं और यह समोह से तथीम में खुद अपने हाथों से बनाए है यह कोठी सलीम तुम गलाज जगा आ गया है नहीं बाजी बेगम यही है बड़ी साब आप यह खुद देखने हैं गड़े हाँ यही है यही हाँ यही हाँ यही हाँ हम वेखनेश कि यह लीजिन अन्जुम बेहन चिकन के समूसे अम्रीन ने खुद अपने हाथ से बनाए बहुत सफाई से बनाती है माशनला भी एकनॉमिक्स में किया है शेफ बनना चाह रही थी लेकिन हमने तो कहा बस बहुत हो गया शादी करेंगे अब तो हम उतनी बच्ची की जिन लड़कियों को शक्लो सूरत जरा मध्धम होती है वो उमूमन खाना पकाना सिखी लेती है वैस और अभी तो सिर्फ बाइस साल की है वैसे क्या उमर होगी आपके भाई की मर्दों की उमर नहीं उनका बैंक बैलन्स देखा जाता है समझी आप है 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 बुरा मत मानियेगा दरसल अली तुराब के लिए दोसो तीन सो लड़कियां देखी होंगी हमने हर दफा कोई ने कोई जूट पकड़ा जाता था तो इसलिए मैं जरा सी तल्ख हो गई थी कोई बात थी यह खुश्की है तेरल लग्वालिया करो हम से है बाद में बाद में आप आप बाद में पाद में आप बाद हम बाद हम आपकर शेंपू ले आए अमीद है कि अब आप मेरे शेंपू की जान चोड़ देंगी नहीं, हम तो अभी भी भी रीच हाम्रे से सर्थ होते हैं वो तो हमने ना टेली विजन में देख लिया था शैंपू ये उससे था के बाल काले हो जाएंगे तो जरा से इस्तेमाल कर लिया था वो आप इतनी चूट है सफेद बालो में कोई दूर इतनी काले बालो अम्मो आप मेरा प्थलो के क्या है ना हम पक्का बानो आज अम्मो को जादा ही प्यारी नहीं लग रहे है आप जादा फ्री ना हो जै वैसे भी अच्छी है है तो अच्छी मुझे बताएं कि अब जॉब कैसी थी आपकी अब अंकल तरह आप से डूस्टी हो गई हाँ वो मैं तो पूरा मूट बर आके गई थी के शायद हमदानी ट्वेजर्स में मैं आज आज आखरी बार जा रहे हूं लेकिन अच्छी किश्माला वह सितने बुरे है नहीं जितना मैं उनको समच रही थी रेली आइम एम एमीन रेली हाँ बलके अब मेरे दोस्त बहुत अच्छी मेरी अपसंस में काम इतना ओलट पिलट हो गया था उनने बड़ी मिननते की अखाथ पह जोड़े और वो भी बड़ी मेरमी से तो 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 क्या मैं मान गई और वैसे भी जॉब छोड़ने के सुर पिर मैंने वो ही किया जो तुम दोनों चाहती थी आज में जॉब मैं जॉब जॉइन कर ली अब अब कुछ दिया मो आपने बिल्कुल ठीक पैसला किया अब बानो आपका वेरी एक्स्पेंसिव फोन जरे दीजेगा अब हाँ देना बानो अच्छा ये हेलो अरे किसे पोन क मेरे बैक सिपोर निकाल लो नहीं वह अच्छी आप माहम का नंबर इसमें सेवन है मैंने माहम को कॉल करनी है तो अबर्पस मैं अगर क्या रही हो ये लड़की तो मूमीठा कराई है ना सब का बात संझे पक्की हो गई हमें अपनी मंचा ही लड़की मिल गई और क्या जाहि मुझे कुछ बहुलत तो दें रात में अम्दीन के वालिज साब आजाए मैं उनसे मश्वरा ही कर लेती पीटा मिठाई दो ये ली जो मिठाई नहीं मैं मीठा नहीं खाता अश्क्यूज मेरे एक फोना किया है हलो हलो मुबारक हो अंकल तुराव किस बात की इसकी जल्दी पता भी चलिया है जाहिरत है जाहिर सी बात है आजकल का जमाना सुपर फास्ट चल रहा है फेस्बुक नाम की भी तो कोई चीज होती फेस्बुक एक नभी पांच मिनट पहले तो पांच मिनटी पांच घंटे हो गए अम्मु को वापस आई वे जॉब से आखिरकार आपकी महबत ने अम्मु का दिल पिगला ही दिया विसे सच बात बताओं सचे प्यार में बड़ी ताकत होती है थैंक यू सो मच अंकल तुरा थैंक यू विसे रोशाने भी आपको कॉंग्राट्स कह रही है बात करवाँ देनी अभी नहीं अभी तो मैं नहीं आया वाँ ना बात कर दो दो अरे अंकल तो राब आप बड़े शर्मी रहें बहुत शायं वैसे बात बताओं अभूने पहली बार पहली बार आपको बत तमीजी आ पागल नहीं का बलके आपकी तारीफे करें थी आपकी तुम यहां खड़े क्या कर रहे हो तुम यहां खड़े क्या कर रहे हो जी वह आज मिठाई का टोकरा वापस नहीं आया यहां जाए अब वापस नहीं आएगा तुम्हारे बड़े साहब की बात तै हो गई है इनके घर में यह तो बहुत अच्छी बात है बाजी बेगम बहुत मुबारक वापको बहुत मुबारक हो बढ़े सब चलो हाई बाजी बेगम तिनी हसीन है बड़े साहब की दुलहन कितने अर्से के बाद ये लफ सुना गया है इस कोठी में खैर चेशमे बदूर हक बात तो यह गुलनार कि सिर्फ अम्बरीन ही हमारे अली तुराब की दुलहन बनने के लायक है जी बाजी बेगम बेशक उसके चेहे पर कुआरपन का जो तकदूस है वो दूसरी तड़कियों में कहा है तुपट्टे के हाले में ऐसे लग रही थी जिसे बंज सीप के अंदर मोती पाकीजा, हयादार, नौखेज, सादत मन्द हाँ बाजी जी लेकिन बाजी बेगम नी कुछ ज्यादा कमसर नहीं है हाँ है, बिलकुल है, हमें ऐसी कमसर लड़की चाहिए थी अपने अली तुराब के लिए जी, कमसकम हर सूरत अक्वारी तो होगी, और फिर हमारी और अली तुराब के सुनेगी, जी, आजकल की मूप हट, हवाई दीदा, डौकर पेशा खवातीन की तरह से नहीं, वो तो जिंदर निकल जा है हमारे भाई को, बोला भाला है वो, कुछ समझी, जी बाजी बेगम, ब बाजी बेगम वो तो आप हैं, जो दूर तक निगाह डालती हैं, वरना हम गवारों को क्या पता बाजी, बाजी बेगम आपके सरबे तेल डाली, नहीं, जाओ, अजी खुश्की लग रही है, जाओ, तुम्ही बटा है, एने तो पैकिंग भी कर लिया, पैकिंग, किस चीज की पैकिंग, कौन सी पैकिंग मैडम, यह फ्यूचर बाबा के घर जाने की, और कौन सी, अच्छा बाज सुरो, तुम्हाने हमारे कमरे का कलर पिंक हो गए, खाहन मर जाए, मेरे गुरू, किदर गायब हो? देखोई, जब तुम इस तरह से चुप होते हो ना, तो मुझे टेंशन होने लगती है, मुझे घबराट होती है, और मुझे यकीन होता है कि कोई ना कोई कयामत आने वाली है, है ना? येस, तुमने बिलकुल ठीक अंदाजा लगाया बच्चे, मैं सोच रही हैं कि बड़े मियां अच्छे खासे श्रुप है, बड़े मियां, कौन बड़े मियां? अफो, अकल तो और आप, ये तो वह ओल्ड मैं, गुड़े स्लो और उपर से शाय, प्रपोस करने में दो-चार साल ही ना लगा दें, ये तो बिलकुल ठीक अंदाजा लगाया तुमने गुरू, आगे बोलो, देखो, एक हफ्ते पे बाद सर्फ दोस्ती तक पाँचे, अब खुछ सुचो, जादी कब लोगे, प्रपोस कब करेंगे, हम नए घर में कब जाएंगे, हम, इसका मतलब तो ये हुआ कि हमें कुछ और प्लान करना पड़ेगा, तुम्हें पता है, मैंने तो पैकिंग भी कर ली है, पैकिंग? किस चीज की पैकिंग? कौंसी पैकिंग, मैडम? ये फ्यूचर बाबा के घर जाने की और कौंसी? अच्छा बाद सुनो, आशाने हमारे कमरे का कलर पिंग होगे, जी, नहीं पर-पल, नहीं पंक होगा? मैंने के दिया पर-पल, धिक हो पिंक होगा? पर-पल पर-पल पर-पल… कोटी पर-ण्रोगन भी कराना है, प् adap राना है काई साल होगे ना? हमारा पस चले तो हम पूरे शेयर को बना समार के भिलको निया कर दें आखिर को हमारे एक लौते भाई की चादी है, जो हमें अपने बेटे से भी ज्यादा आजीज है। क्या बात है, अली तुराब, जब से आप वहां से आये हैं, आपने एकदम चुपसी साद लिये? हम जानते हैं, आप औरतों के मामले में खासे शर्मीले वाकर हुए हैं, अब देखिये ना, कौन सोच सकता था के आपका नसीब अमरीन जैसी कुआरी और खुबसूरत लड़की के साथ वाबस्ता हो जाएगा? पाजी मैम, मैं तो अभी तक शौक में हूँ, आपको अंगुठी पैनाने के तनी जल्दी क्या थी? यह पूल मैं आपके लिए लाए हो सम्मार, दिल की गहराई हो से ना तो मिस्टर ली बिमाज है और नहीं पाकिस्तान है सर आपकी खलाज बात नहीं हो गई है, कॉंड़ेट सर मैम, अम्रीन से